प्यारे वद्यार्थियो, सब तो पहला मेरे चैनल ते तो हड़ा बहुत-बहुत स्वागत है जी वद्यार्थियो, जेकर तुसी मेरे चैनल नूं हजे तक सबस्क्राइब नहीं किता ते इसनों सब्सक्राइब यू कर देो बेल लाइकन नो जू प्रेस कर देओ ता जो मेरी हरे एक नमी वीडियो दी नोटिफिकेशन ता नो मिल सके वद्यार्थियो विपाग बोलों सब्तमबर टेस्ट लई मैथ विशे दे सैंपल पेपर पेज देते गए हां जी ते आई दी वीडियो वे चापाँ नौमी क्लास दे मैथ विशे दे सैंपल पेपल नो हल करांगे देर्थियो आओ पहला सब्तमबर टेस्ट दा जो स्लिबस है उसनों देख लेने हां ते फिर जो टेस्ट दे अंदर पेपर दे अंदर जो अपने को स्वाल आई हां उस सारे ही स्वाल है नौम आप एक के करके हल करांगे जी देर्थियो आउन स्क्रीन देता नौम जो स्लिबस है मैं दा सब्तमबर टेस्ट दा नजर आ रहा है जी टोटल साथ चैप्टर हां साथ चैप्टर दे विच्चों अपने को पेपर आएगा टोटल आपने को असी नंबर दा पेपर होएगा समा तेन केंटेदा होएगा ते केड़े चैप्टर दे विच्चों किन्य नंबर दा पेपर आया वो भी लिख्या होया है पहला जो संख्या पर नाणी नंबर सिस्टम है उस दे विचों 12 नंबर दा पेपर आ रहे है जी किन्ने किन्ने सवाल होंगे यो थाढ़े स्क्रीन दे उपर सब कुछ नजर आ रहे है जी दूसी इसनों एक बारी स्टडी जरूर कर लेना जी आओ होना आपां पहला कोशन पेपर चेक कर देहां ते फिर सारे ही स्वालानों एक एक करके सॉल्व करांगे जी स्वालानों एक करके सॉल्व करांगे जी तुसी सारे ही स्वालानों एक करके सॉल्व करांगे जी तुसी सारे ही स्वालानों कापी दे उपर जूर नोट कर लेना है ताँ जो फ्यूचर वेच भी तुसी इना स्वालान दी जो है त्यारी कर सको जी पहला क्वेशन अपने कुछ तरह है जी जी जीरो अते एक दे विचकार डैश संपूरन संख्यामा हुं दिया हान ते नीचे चार आप्शन देती है हुई हान सबतों पहला आपां संपूरन संख्यामा लिख लेने हान जी संपूरन संख्यामा अपने को की हुं दिया हान पहला देखो जीरो तो स्टार्ट कर रहे हान जीरो एक सज्जे पासे इस दे जमा वाड़ी नंबर हुं दे हान जीरो दे ये इस तरह ही चलदा जाएगा ते खब बेपास से अपने को कटाओ बाड़े नंबर होंदे हैं कटाओ एक, कटाओ दो, कटाओ तिन, कटाओ चार, इसे तरह सो ओन ते ए अपने को हान जी संपूरन संख्या हाँ ते अपना देखना है, जीरो अते एक दे विचकार कोई संपूरन संख्या है जा नहीं है ते देखो, जीरो तो बात सिद्धा अपने को एक की होंदा है इना दे विचकार कोई भी अपने को संपूरन संख्या नहीं है इट में अपने को right option की आएगी जी, add option आएगी, zero, इना दे विचकार कोई भी संपूरन संख्या नहीं है जी सुना अला question अपने को इस तरह है जी बाई बटा साथ दा दिशमल विस्तार किस तरह दा होवेगा ते नीचे चार option देखने होई हैं जी शान्त, अशान्त, आवर्ती, अशान्त, अणवर्ती, जा इना विचों कोई भी नहीं ते स्टोन देखो आपने को बाई है जो बाई है ओव एक संपूरन संख्या है बटा साथ भी अपने को एक संपूरन संख्या है जेकर दो सम्तुरुण संख्या मानू, अपनो बटयां वेच लिख दे हाँ, तोस्तोन अपने को बंड जान दी है एक परमे संख्या यह अपने को P bata क्याओं दी फर्म बन गई है, यह अपने को किया गई है, रैशनल नमबर आ गया है पी बटा क्यों फॉर्म आ गई है प्रमे संख्या बन गई है ते प्रमे संख्या माँदा जो दिशमलब विस्तार होंदा है वो दो तरह हो सकता है जानता उस दा अंसर शांत आ सकता है जान उस दा अंसर आ सकता है अशांत आवर्ती ते हुन जो तो अपने को किया जाएगा पा एक चार दो आठ पांज साथ एक चार दो आठ पांज साथ एंड सो ओन बार बार अपने को एही नंबर रपीट होएगा एक चार दो आठ पांज साथ इस तरह एही नंबर अपने को बार बार रपीट होंदा जाएगा ते इट मीन बाई बटा साथ दा जो दिशमला विस्तार है वो किस तरह जाएगा तिन पॉइंट एक चार दो आठ पांज साथ दे उपर पादना है अपना बार बार दा मतलब है कि एही नंबर आपने को बार बार रपीट होएगा ते इस तरह दा जो दिशंबलब विस्तार होंदा है ओ स्टून अपने को होंदा है जी अशान्त आवर्ती इट मीन अपने को एड़ा ओप्शन इस दा आनसर आएगा जी स्टून अगेला कुशन है जी अपने को बहुपद दिता होया है पी एकस बरबर एकस दी काट तेन तो अपने को जी जागाती किई पर दना है एक बटा तेन ने थे पार जाना है ते इत्या जाएगा एक बटा तेन दी कात तेन इस दा मतलब है एक बटा तेन नूँ अपां तेन बार गुना कर दिना है क्योंकि कात तेन है कात तेन है कात तेन दा मतलब इसनू तेन बार गुना कर दिना है जी ते होन देखो उपर ले नम option right है जी एड़ा option अपने को है जी एक बटा स्ताई सो अगला question इस तरह है जी कटाओ दो वाई दी का दो कटाओ पांज विच की जोड़िया जावे कि कटाओ पांज आपने को प्रापत होवे चार option देती हो ही यहान तरस्टोन देखो आपने को कटाओ दो वाई दी का दो कटाओ पांज इस दे विच आपन की जोड़ना है इस दे विच आपन की अपने को जोड़िये कि जो अंसर है अंसर अपने को की आजवे कटाओ पांज आजवे तो यह चार option विच देखो आपने केड़ी option फिल कर सकते हैं जिस देविच जिस पूने जाएक पढ़ा है जो वाइदिका दो जमा वड़ा है यह दो वाइदिका दो कटा वड़ा है जमा ना कर जाएगा ते राफशन अपने को की बच गजाएगं, दो समानतर दो खाँ रह जोड ले जोですか समय आपने को दो समान्तर रेखा मां हैंए इस देनाल आपने को एकको पासे बने अंदर ले कौन दोनों हन एना दा जोड की रहेगा ये जो मैं ग्रीन कलदर देना शेड कर रहे हैं ए अपने को दो कौन की हन काट भी रेखा दे एकको पासे बने अंदर ले कौन हन जी ते एना दा जोड की हुंदा है अपना पता करना है ते इस तरह दा कोश आपने को सी बन रहा है ते अना देखुए थे अपने को सी बन रहा है सी दे अंदर ए दोनों ही कौन आरे हैं हरे वाले जो ग्रीन कौन होन ये दोनों सी बना रहे हैं हो सीधे अंदर वाड़े कोन हन, ते इस तरह दे जो कोन हुंदे हान, ओ हुंदे हान, जी काटवी रेखा दे, इक को पास से बने अंदर ले कोन, ते इस तरह दे कोना दा जोड हमेशा हुंदा है, जी एक्सो असी डिग्री ए में सुना अगला कोशन इस तरह है जी एठा लिखें विच्चों केड़ा त्री पुजां दी सर्बंग समता दा नियम है ते नीचे चार आप्शन देती है हुई यहान हुण सुन सब्तों पहला पाँ जो त्री पुज दे सर्बंग समता दे नियम है व दूसरा हून दढ़ा है S-A-S rule तीसरा हून दढ़ा है AS-A rule चौथा हून है A-A-S rule पंजमा आपने को हून है RS-R-H-s rule ते इनना पंजमा विच हून आपना देखना है कि ऊपर केडी option दे विच आपने को गही रूल लिख लिख přे देखो ए जो second जो रूल आपने से आपने नजर आ रहे हैं फर्स्ट आप्शन दे विच लिख्या होया है एस एस रूल साइड एंगल साइड पुजा कौन पुजा रूल ते बाकी जो अपने को हान ए जो हान ए सरबंक समता जे नहीं हम नहीं हों दें अगला कोशन इस तरह है जी एक तिकोना कार पार्क दिया पुजामा 11 मीटर 15 मीटर अर्थे 14 मीटर हान इस दा S पता करो ते स्टोन एथे S दा मतलब है जी अपने को अर्ध परमाप ते इस विच आप अर्ध परमाप पता करना है जिसनों इंगलिश विच सेमी पेरिमेटर कह देने हान जी तिकोना कार अपने को पार्क है इस दिया पुजामा देती हैं होई यहान एक डियाग्राम देना अर्ध परमाप ते ओ हुन दा है जी पुजामा दा जोड बटा दो जिनिया भी पुजामा हान उननों आप जोड देना है ग्यारा पंदरा जमा चौदा ते बटा आप उस दा दो कर दना है जी उन देखो 11 पंदरा ते 14 दो जोड़ांगे ते अपने को जोड के चारीआ जायेगा चारी बटा दो उन दो देखो पाड़े वेचे चारी कट्या जाएगा जी, V ते, इंट मीन अपने को जो अर्द पर मापा आ गया है, वो आ गया है, B मीटर, इंट मीन केडी आप्शन राइट है, जी, B आप्शन इस दा राइट आप्शन, इस दो अग़ला कोशन इस तरह है, जी, P E धा मूल अपन देता होया है, ते P E नहीं धा मूल ते स्टोड़े ए चप्टर अपने को संभावना चप्टर दे विच्छों कोश्ण है जी ते इस विच दिखवा अपने को एक फॉर्मला होंदा है जो कि अपना पहला भी कई वर मैं कई वीडियो विच डिसकस कर चुका है जी पी ईगे वेच जे कर आप पी ई नहीं नीओ जोड दिनने हा किसे कटना दी संभावना होण दे ना होणदे इना दू अदा जोड जो है वह हमेशा एक दे बराबर होंदा है जी ते पी ई दी वैल्यू देख़ा अपन दिती हुए है 0.25 जमा पी ई नहीं इना दू नहीं एना PE नहीं दा देखु अपने को की मोला जाएगा, PE नहीं किया जाएगा, 1 दे विच्छों आपने को 0.25 घटादेना है, देखो किस तरह होने इसनों माइनस करना है, एक नहीं आपन किस तरह लिखांगे 1.00, तो नीचों कटाओना है 0.25 दे विच्छों, होन लास भी देखो अपने को 5 है उपर 0 है तो 0 दे विच्छुं आपँ 5 नहीं कटा सकते हैं तो अपने इधनों बॉरो करना पाएगा हासल लाना पाएगा तो अपने 1 तो हासल ला माँगे एथे 0 बाद जाएगा एथे 10 आजाएगा फिर 10 तो इधर हासल ला माँगे एथे 9 हासल आजाएगा एथे 10 आजायगा 10 तो पंच कटा मांगे 5 दे नौदे विच्छँ दवकटा मांगे शात आ जाएगा पॉइंट दे नीचे दिशंबलबप्ट दे नीचे दिश्यबलबब तो जीरों कुटा मांगे गी जीरो इट cover 0.75 तो ले दी the right option अगला क्वेशन अपने को इस तरह है जी चितर वेचे दिखाए A कौन अते B कौन दा आपसी संबंध की है ते नीचे चार आप्षिन देतीया हुई यहान पहला वेचे दिखो डागराम दे वेचे अपने को A कौन किते है जी A देखो अपने को A वड़ा A कौन है जी ते A जो नीचे नाली इस दे बिल्कुल बने होया A अपने को है जी B कौन ते नजर आ रहा है कि जेकर आपने को A है ते B कौन दो आनू जोड देने हान ते जोड के अपने को इस तरह एक कौन बन रहा है सिद्धा इस तरह दा कौन बंद रहा है तो एस तरह आपने को कौन किस तरह दा हुंदा है जी ए देखो एस सिद्धियां रखा महान अपने को उल्टा एल बंद रहा है तो जेकर आपने को इस तरह कौना नू जोड के उल्टा आपने को एल बंद रहा होवे तो कोना दा जोड के ना होंदा है जी 90 डिगरी कोन होंदा है इट मीन A कोन अथे B कोन दो आनो जोड के अपने को 90 डिगरी आ रहा है A कोन जमा B कोन दो आनो जोड के केड़ा अपने को बंड रहा है कोन दो आनो जोड के 90 डिगरी कोन बंड रहा है जेकर दो कॉना दा जोड आपस वेच नब्बे होवे ता उस तरह दे कॉना नू क्या जानदा है उरक कॉन इत मीन ए आप्शन आपने को सही है जी अगला कॉशन इस तरह है जी देते त्री पुझ दियां पुझ आमानू वद्दे कराम वेच लिखो पहला सब तो छोटी पुझा फिर उस तो वड़ी पुझा फिर उस तो वड़ी पुझा इस तरह पुझा आमानू आपने को ड़ी दिती होई है ते आपा इना तिना पुझा आमानू वद्दे कराम वेच लिखना है ते वद्दे कराम वेच लिखना है ते वद्दे कराम वेच वहां, आप पहला कोना बद्ध करम वेच लिखना है. देखो, पहला कोन अपने हमांपने को, कोल अपने को आपने को is a है जै जए चोटा कोन और सामने वाड़ी पूजा छोटी ते इस तरह अगला अपने को है जी पैंट डिग्री पैंट डिग्री दे बिलकुल सामने वाड़ी पूजा के डी है जी पी दूसरे नमबर ते अपने को पी आ जाएगी ते सब तो बड़ा अपने को पुजा है, सब तो बड़ा कूण है जी सतर ते समने वाड़ी जो पूजा है ओ सब तो बड़ी होएगी डी ते हों देखो अपने को पुजामादा बड़ा करम कीया गया है a, p, d. ते देखो केड़ी option राइटा रही है जी सैकंड option अपने को आजएगी अगला कुशन इस तरह है जी दिते गये चितर दे वेच कौन चार अपन दसना है किस दे बरबर होएगा नीचे चार आप्शन देती है हो यहान ते इस टोन देखो कौन चार अपने को किते है जी ए ले अपने को कौन चार जो के त्री पुझ दा यह जो त्री पुझ है पी क्यू आर यह जो कौन है चार कौन इस त्री पुझ दे बाहर वाला कौन है ति जो बाहरी कौन होंदा है त्री पुझ दा जो बाहरी कौन होंदा है ओ त्री पुझ दे अंदर ले सनमुख कोना दे जोड़ दे बरबर होंदा है ते स्टोन देखो त्री पुछ दे अंदर जो सनमुख कौन हन ओ केड़े केड़े हन जी एक कौन एक एक कौन दो एस दे जो त्री पुछ दे अंदर ले सनमुख कौन हन ते जो कौन तिन है ओ कौन चारदा लागमा कौन है यह लागमा कौन है, लागमे कौन हुआ पाँ छाड़ देना है जी, यह जो कौन तेन तान नजर आ रहा है, यह कौन तेन की है, कौन चारदा लागमा कौन है, लागमे कौन हुआ पाँ छाड़ देना है, ते बाकी जो अंदर ले सनमुख कौन होंदे हैं, जो बहरला कौन है, वो अंदर ले सनमुख कोना दे जोड़ दे बराबर होंदा है, इट मीन जो चार कोन है, वो किस दे बराबर होएगा, कोन एक जमा कोन दो दे बराबर होएगा, इट मीन केडी option राइट है, जी, तीसरी option अपने को, सुन गला कुशन इस तरह है, किसे कटना दे सारे प्रणामा दी संबावना दा जोड़ किना होंदा है, ती इस दा स्टोन अपने को राइट option है, कोई भी अपने को कटना है, उस दे सारे ही प्रणामा दी जो संबावना दा जोड़ किना होंदा है, वो एक दे बराबर होंदा है, सता दे किनारे डैश हुंदे जां हुंदी आहान ते नीचे चार आप्शन देती है हुई यहान सब्सक्राइब सता नू समझ दे हाँ जिस तरह तुसी एक कॉपी दे उपर मानलो के यह जो जो भी मैता नू करवा रहे हाँ कॉपी दे उपर नोड कर रहे हो ते कॉपी दे पेज जो हान वो अपने को की है जी एक सता है सता जहां उसनों आपने को एक तल है ते आपा उस दे तल दे जहां सता दे किनारे देखने हान हो उनता नू मैं नीचे डियाग्राम भी मानलो के तरह डाएक कॉपी दा पेज है जि सवस्टा देखी हैं किनारे हैं ते किनारे की हैं ते आना देखो ए अपने को रिखामा है इत में इस जगत ए रा आप्शन आपने को की आई जाएगी जी सी और अगला क्वेशन इस त्रहें है तर्दुन में एथे भी एक पर एकलोड़क गढ़ा देना है, जी. याँ दिखो आपने को, आपने फार्मला कीता संभावना वेच P.E. जमा P.E. नहीं, दुदूना दा जो जोड है, सम है, वो किसदे ब्राबर होंदा है, मेशा एक दे ब्राबर किसे कटना दे होन दे संबावना ते ना होन दे संबावना दा जोड एक दे बराबर हुंदा है P.E. नहीं दा मुला पान दिता होया है P.E. दा मुला पान दिता होया है 0.25 जो के question दे विच आपन उपर देखो लिख्या होया है P E नहीं दा मूल आपने को आजाएगा एक दे विच्चों आपने को आजाएगा ते देखो एक दे विच्चों जीरो पॉइंट पच्चीनों कटा के किना आपने को आजाएगा अपने को आजाएगा ते दास विच्चों पॉइंट पच्चीनों कटा के 0.75 आपने को आजाएगा के दी ओप्च्चन आगे है जी डी ओप्च्चन इस दा राइट ओप्च्चन एक क्रिकेट मैच वेच एक महला बल्लेवाज खेडियां गईयां ती गेंदा विच्चों छे बार चौका मार दी है चौका ना मारे जान दी संबाब ना पता करनी है जी नीचे चार आप्शन देती हैं होई यहाँ खोन स्टोन देखो उस महला बल्लेवाज ने किनियां गेंदा टोटल खेडियां हां जी ती गेंदा इना ती गेंदा दी विच्चों छे गेंदा ते उसने चौका मार रहा है आपां की पता करना है चौका ना मारे जान दी संबावना ते तुसी परला एथे फॉर्मला लिखना है किसे भी कटना दी संबावना दा कटना दे अन्कूल पर नाम बटा कटना दे कुल पर नाम किन्य हान देखो जी अपने को किनी बार उसने चौका नहीं मार रहा है क्योंकि उसने कुल किनिया गेंदा खेडी हां वो अपने को ँछी नीचे तीय आ जाएगा अपने को कुल पर नाम होरी है cutting 6 दे पाड़े वेचा 5 दि cutting कर सकते हैं 6 चोका 24 चोबी 6 5 ती इस दे को अपने को अंसर किया गया है जी चौका नाम आरे जाने दी संबावना किनी आ गई है जी चार बटा पांच इट में के डी आप्षन राइट है जी बी आप्षन इस दा राइट आप्षन अगला कुशन इस तरह है जी राम आते शाम मैच तो पहला टॉस ले एक सिक्का उशाल दे हान राम दे टॉस जितन दी संभावना किन्नी है नीचे चार आप्शन देती है होई हान ते स्टून देखो आपानू पिक्चर दे विच नज़र आ रहा है जिकर आपने को हैड आ सकदा है जिसमें पहाँ चित कैदने हैं ते जहाँ आपने को टेल आ सकदा है ते हैड ते टेल दोना दे ही ओन दे चांसे ओन दी संभावना किन्नी होई है जी एक बटा दो हैड ओन दी संभावना भी एक बटा दो होई है ते टेल आउंधी संभावना भी एक बटा दो होंदी है इट मेन जो राम दे टास जितन दी टास जितन दी संभावना किन्नी होएगी जी एक बटा दो हेगी इट मेन B option is the right option अगर कुशन इस तरह है जी हर एक अपर मेश संख्या एक वास्त्विक संख्या हुन दी है ते एसमन बेलकुल अपने को सही कतन है जी ओ किस तरह इसनों समझ दे हां क्योंकि जिनिया भी अपने को परमे संख्यामा अते अपरमे संख्यामा हुन दिया हन दुआ नू जोड के अपने को की बन दिया हैं वास्त्विक संख्यामा बन दिया हैं जी इट मीन परमे संख्यामा जम्मा अपरमे संख्यामा दुआ नू मिला के अपने को की बन दिया हैं जी वास्त्विक संख्यामा बन दिया हैं जी प्रमे संख्यामा भी अपने को वास्तिविक हुन दिया है तो ए ते लिख्या है सारियां जो प्रमे संख्यामा है वास्तिविक संख्यामा हुन दिया है तो ए अपने को बिल्कूल सही कथन है जी पॉश्न इस तरह है जी, 0.9 दा वर्गमूल एक अ परमेशंख है, तो आपने चेक करना है कि ए सही है, जहाँ गलत कथन लिख्या होया है, देखो 0.9 लिख्या होया है, तो उस दा वर्गमूल है, तो आपना पहलना पॉइंट नू हटा देना है, पॉइंट नू हटा के देख तो आपने को पता है, तो आपने को पता है, तो आपने को वर्गमूल नहीं कड़िया जा सकता, तो ओं हमेशा की हुंदी है, एक अपर में संख्या होंदी है इट मीन तेन बटा जो वर्गमूल दास आया है वो एक अपर में संख्या होएगी इट मीन ए वड़ा जो कत्न है बिलकुल सही कत्न है कि जो 0.9 दा वर्गमूल है वो एक अपर में संख्या है जी अगला कुछन इस तरह है जी X दी कात दो जमा वर्गमूल X जमा दो एक तिन पदी बहुपद है अपर चेक करना है पहला कि एक बहुपद है जा नहीं है तो सबतर पहला देखो X दी कात दो है जिट लिख देने है इत्थे X दे उपर देखो अपने को वर्गमूल पाया है तो जेकर आपने को वर्गमूल नूँ हटाओने है तो O कि ना जाएगा जी X दी जो कात है कि नी बन जाएगी वर्गमूल नूँ हटा के 1 बटा दो ति जमा दो ति हुन देखो जदो भी आपने को जो X है जहां कोई भी आपने को चाल होंदा है जे कर उस दिकात दे वेच आपने को बटेयां वेच रख माजवे तो जो पूरा आपने को व्यांजक होंदा है ओ आपने को एक बहुपद नहीं होंदा है एट मीन ए वड़ा जो कथन है वो बिल्कूल गलत कथन है जी इसलों अगला कुश्ण इस तरह है जी X दी का तेन कटाओ Y दी का तेन दे गुनन खंड ए आपनों इस दे गुनन खंड लिखने हैं तो आपन चेक करना है कि A सही है जो गलत है तो पहला आपना इस दे गुनन खंड में लिखने हैं देखो X दी का तेन कटाओ Y दी का तेन दे गुनन खंड की अपने कौन गे इस दा की हुंदा है गुनन खंड इस दे गुनन खंड हुंदे हैं पहली ब्रैकेट दे वेच X कटाओ Y दूसरी ब्रैकेट दे अंदर आएंदर है X दी का दो जमा Y दी का दो जमा X Y ते त्यान न देखो हूँ न अपने को यह सही है जा गलत है ते नजर आ रहे है कि A बड़ा जो साइन है इस जगा गलत लगा होया है इस जगा प्लस दा साइन ओना सी बट इस दे विच माइनस लगा होया है It means A बड़ा जो कथन है बिल्कुल अपने को गलत कथन है जी तो अगला कुशन इस तरह है जी Hero सूतर अनसार त्री पुजदा खेतर फल ए अपनो Hero सूतर दे कॉडिंग त्री पुजदा खेतर फल देता है त्री पुजदा खेतर फल पता करना है मालो A बड़ी पुजदा खेतर फल पता करना है खेतर फल की होंदा है ए जो त्री पुजदे वेच वाली जगा होंदी इसनों खेतर फल कहते नहीं हैं जी ते ए जो A, B, C है ओ की हैं इस त्री पुजदियां पुजदा है A पुजदा, B पुजदा, C पुजदा ते पुजदा लंबाई है ते S अपने को की होंदा है जी जो S लिख्या होया है वो अर्द पर माप होंदा है तो उस दा की फॉर्मूला होंदा है A, B, B, C बटा दो ए अपन अगे जाके कोश्चन्स भी करांगे इस देर लेटर के त्री पुजदा केतर फल अपने को कुल परणाम के ने होंदे है सिर्फ दो परणाम होंदे है तो चित और दे परणाम के ने हान चित और दी संभावना के ने होगी क्योंकि चित एक बार है अपने को तो उपर अपा एक लिखांगे नीचे कुल परणाम के ने हान अपने को दो एक में चित और नी सबावना किनी होएगी जी अपने को एक बटा जो दो जो के बिलकुल सही statement है जी सुना अला question इस तरह है जी एक बिंदू तो हो के सिर्फ एक ही रेखा की ची जा सकती है ये बिलकुल सुना गलत statement है क्योंकि एक बिंदू तो होँआ लोगे अपना को बिंदू है तो इस विच्छों आपन अन गिनत रेखावा खिच सकते हैं देखो किस तरह एक रेखा इस तरह खिच सकते हैं दो दो जी रेखा ते ती जी रेखा चौती रेखा इस तरह आपां एक बिंदू दे विच्चों अंगिनत रिखावां खिच सकते हैं इट मीन ए वाड़ा जो कथन है वो बिल्कुल गलत कथन है जी सुमगला कुछन इस तरह है जी पूरण अपने पाग तो वड़ा होंदा है इस तरह बिल्कुल अपने को सही कथन है आओ इसनों एक एक अग्जांपल देना अल समझ दे हैं मानलो कि अपने को एक पूरा पीजा है यह अपने को एक पूरा पीजा ले लो जहां इसनों तुसी रोटी भी कह सकते हो मानलो आपन एक पीजा ले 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 है पीजे दे आपन चोटे चोटे इस तरह पीज कर देने हान तिकोने पीज इस तरह कर देते हान हून इस पीजे विचों आपन एक छोटा जा पाग ले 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 लेना है मानलों कि आपन ए वड़ा पाग इस दा ले लेने हान आपने को पूरा पीजा है, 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 आपने को पूरा पाग है, आपने को पूरा पी Statement दे वेच लिख लिखिया भी होया है कि जो पूरन है वो अपने पागतों की हुंदा है जी वड़ा होन आध सघ्र singers इत्मीन इंगतर वलकुल सही है जो पूरन चीज है व अपने पाघ्र टों की हुंदी है जी वडी हुंदी है अगला कुछन इस तरह है जी छे बटा पच्ची दा दिशमलब रूप ये चार आप्शन देती हैं देखना है कि छे बटा पच्ची नो जे का पाँ दिशमलब रूप बेच लिख देयां तक ये अंसर होंदा है जी छे बटा पच्ची लिखा है ते छे नो अपाँ अंदर रख लेना है ते उसनों अपाँ पच्ची देना लगा दिशमलब लगा के एथे अपने को जीरो लग जाएगा पच्ची देखो पच्ची देपाँ पड़ा पड़ना है अपने को पजा नीचे बच गया अपने को दास फिर होन देखो अपाँ एथे जीरो लगा सकते हैं क्योंकि आप दिशमलब उपर पहला एक बार लगाना होंता है उस तो बाद हर नमेस टेप ते अपने को जीरो पॉइंट दो चार इट मेंट के डी ऑप्षन राइट है जी सेकंड वाली ऑप्षन अपने को सही है जी अगला कुशन है जी आठ वर्ग मूल 15 नूँआ पाँ करना है दो वर्ग मूल तेन देनार ते देखना के डी राइट ऑप्षन हो दी है जी देखो उपर अपने को है नीचे अपने को देखो दो वर्ग मूल तेन है जो वर्ग मूल तो बाहरा कम है उसनु वर्ग मूल तो बाहर देनार कटना है ते जो वर्गमूल पांच बच गया है जी नीचे अपने को दोनों ही कड़ चोके हैं नमबर नीचे अपना कुछ नहीं लिखना है ते अपने को आणसर आजाएगा जी चार वर्गमूल पांच तो देखो केड़ी option है जी यह last वाली option आजाएगी चार वर्गमूल पांच तो अगला कुछन इस तरह है जी यह अपने कुछ फॉर्मुला होंदा है A कटाओ B दा कान A माइनस B होल क्यूँ उसनों कान कहा देने हैं जी तो इस दा फॉर्मूला हो आपन देखना है कि इस जगा केड़ी चीज मिसिंग है वह आपन देखनी है चार वर्गमूल पांच तो परना फॉर्मूले नों आपने कंप्रीट लिख देहां जी फिर B डिकात 3 B है अपने को जमा वड़ा 3 A डिकात A, B डिकात 2 भी अपने को है 3 विचो नजर आ रहे है किड़ी चीज अपने को Missing है जी 3 A डिकात 2 B तो ए देखो किड़ी option देवे चारे है जी अपने को जो first option है इस देवे चारे है इस जगा की आएगा तेन एदी का दो बी आएगा जी सुमाला कुश्ण इस तरह है जी पांज एक डैश बहुपद है यह चार आप्शन देती होई है हान तेस तरह पांज अपने को की है जी एक fix नंबर है fix नंबर जहां उसनों कहा देने हान स्थिर आंक पांज की है अपने को एक स्थिर आंक है जिस दी value change नहीं हो सकती ते इस तरह दा जो नंबर जो कला स्थिर नंबर होवे ओ की होंदा है जी एक अचल बहुपद होंदा है जो पांज है उँ अपने को की है जी एक अचल बहुपद है fix नंबर है जिस दी value change नहीं हो सकती तो अगला question इस तरह है जी एक बिंदू दे द्वाले बने कोना दा जोड डैश होंदा है चार option देती है है हाँ तो इसनों एक example देना समझ दे हाँ ये देखो अपने को एक बिंदू है जी इस बिंदू दे द्वाले आपां कोन में आने हाँ मालव इस तरह आपां इस बिंदू दे द्वाले की है कोन खिच ले हाँ जिन्ने मर्जी कोन खिचे जा सकते हैं तो आपां देखना है कि ए सारे कोना दा जोड किना होंदा है साथ डिग्री सरकल दे वेच ए सारे ही कौन जो हन एना दा जोड करके किन आएगा अपने को 360 डिग्री आएगा इट मीन इतने अपने को 360 डिग्री आप्शन आजाएगी जी सो अगला कुशन इस तरह है जी जेकर 3 पूज ABC सिर्बंग सम है 3 पूज PR क्या हो ता AB किस दे बराबर होएगा ए 4 ओप्शन देती होई है हन उन सुनते आना देखो अपने को की हन पहले 2 लेटर लेखे हन तो दूसरे पास से भी आपकी करना है पहले 2 लेटर चक करने हन पहले 2 लेटर अपने को की हन जी PR इंट में जो AB है ओ किस दे कल्ट हो जाएगा PR देखो एगा इतने अपने को PR आजाएगा आउ इसनों होर सम्झे हन जेकर आपका इसनों डियागरम देना लार्व तो आपकर देखो ए अपने को 3 पूज है जी ABC त इस दे सर्बंग सम है अपने को ए सर्बंग सम है जी त्री पुझ पी यार क्यों दे ते इस दे विचे सर्बंग सम ता दा रूल है कि जे त्री पुझा सर्बंग सम हन ते उना दे जो कॉर्स्पोंडिंग पार्ट होंदे हन वो आपस विज इक्वल होंदे हन जो A B पुझा है वो PR पूजा दे बराबर होएगी जो BC पूजा है वो R के उदे बराबर होएगी ते जो AC पूजा है वो अपने को P के वो पूजा दे बराबर होएगी किसे त्री पूज दे वेच किसे दो पूजा मादा जोड तीसरी पूजा तो डैश होंदा है इस दर नो आंसर आए गा जी अपने को वड़ा होनदा है इसमें example देना अला समझ देहाँ जी बादलो कि अपने को एक त्री पुझ है ये अपने एक त्री पुझ बना ली है जी इस दियां पुझा मा लाली है हम आप लियां आप तेन सेंटी मीटर चार सेंटी मीटर अथे प पंच बन गए है जोड़ के अठ आठ होन देखो उस तो सामने वड़ी पूजा है चारतों वड़ा है जी उस तो बाद अपाँ ए तीसरा पेर लेलेने हन चारते पंच नू जोड़ नौ नौ किस्तों वड़ा है जी तिन तो वड़ा है इट मीन अपने को केड़ी आप्शन नहीं हो सकते तो इस दस तो राइट आप्शन आएगा जी एक आओ इसमों अग्जांपल देना समझ देहां ए मालव अपने को दो वख वख रिखा महान जेकर ओ दोनों रखामा आपस विच किते भी कटने रही है तो उना दे विचकार कोई भी संजा बिंदू नहीं होएग तो पर जेकर ए दोनों ही रखामा मालव के एक ए रिखा है तो दूसरी ए बारी रिखा है जेकर ए दो वख वख रिखा महान एक बिंदू ते काट रही है हान ते इना विच वद तो वद एक बिंदू हुई संजा हो सकता है इसमों अगला कुशन इस तरह है जी 0.4 सद दे उ लगा है जी मानलों के जो एक्स है ओ किस दे बराबर है 0.4 सथ दे उपर बार अगले स्टेप बिच भी करना है अपा जिस भी नंबर दे उपर बार है उसनों अपा चार बार रपीट करना है साथ दे उपर बार है ते सात नूं अपा की करना है चार बार इस तरह रपीट का Djk वर हते देखो आपने को एक नंबर देऊपर बार है एक नंबर बार-बारः रिपीट हो रहा है ति आप आपा जिड़ी समझी करन एक है उसनों दोने पासे 10 दे नाड गुणा करणते देखो अपने को की प्रापत होएगा जी एदर x है इस तरफ आ जाएगा 10x तो दूसी तरफ की होएगा ये जो दिशमलब है चारतों खब्बे पासे ये निकल के एदर चला जाएगा चार दे सज्जे पासे चला जाएगा तो ये आ जाएगा 0, 4, 7, 7, 7, 7 एंड सोन इस नूँ अपना 7 नो होने थे 4 बार क्योंकि उत्ते उपर देखो दिशमलब तो बाद 5 जखर थे पहली जो समीकरन थी दिशमलब तो बाद आपने को 5 नंबर से के पांज आंक से के देथे भी आपना 5 बार लिख लिए है इस नूँ अपना लिख लिए ना है जी समीकरन 2 हुन आपका करना है दो दे बीचों एक नूँ कटा देना है देखो दो कटाओ एक इस तरह अपना लिख लिए है तो पहली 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 देखो कटा ओद साइन रिथे हैं कटा ओनलब है कि एस जगहां कटा ओद साइन पहली नयँ है 10 x दे विच और 1 x कटा मांगे खब्बे पासे 10 x विच औरоме एक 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 साइन खता बाद जाएगा इधर देखो अपने को ये 7 विच्चों 7 कटा मांगे 0 इस जगा कुष्णी लिखना जिथे अपने को 0 अच जगा कुष्णी लिखना है ते नीचे देखो 7 विच्चों अपने 4 नू कटा मांगे ते ये अपने को किन्ना आ जाएगा तेन आ जाएगा जी दिशंबलब दे नीचे दिशंबलब चार विच्चों 0 को टाम आगे ते अपने को 4 आ जाएगा ये 9x किसदे बराबर आ गया है जी देखो 9x बराबर आ गया है 4.3 4.3 तो इस दा मतलब है कि जो x है ये 9 नुह आपा होने इस दे नीचे लाए जाना है 4.3 तो x किसदे बराबर आ जाएगा 4.3 बराबर आ गया 9 होना पागी करना है कि उपर जो दिशंबलब है दिशंबलब हटा देना है दिशंबलब उपरों हटा के आपने को नीचे किणना जाएगा 10 आ जाएगा कियोंकि दिशंबलब दे सज्जेपा से एक अंक है ते ए देखो किना आगा उपर तर्ताड़ी है नीचे 9 नो दासना गुना करांगे ते 90 इट में आपने को जो पी बटा क्यो दे रूबे चापा उसनों लिख दिता है किना आगा है जी आपने को तर्ताड़ी बटा 90 आगा है जी इस तरह है जी पी एक्स बराबर दो एक्स जमा पांच ये आपनों एक बहुपद दिता है तो इस बहुपद दिया आपन सिफर पता करनी है बहुत ही असान कोशन है जी जिस भी बहुपद दी आपने को पता करनी होंदी है उसनों आपना बराबर 0 दे रख देना होंदा है तो ओथों solve करके आपना एक्स दा मूल कार लेना होंदा है ओजो एक्स दा last विच अपने को मूल लाएगा ओही की होएगा अपने को उस बहुपद दी सिफर होएगी जी देखो किस तरह करना है बहुपद देता है दो एक्स जमा पांच ते इस बहुपद नों आपना बराबर की कादना है 0 दे इस तरफ देखो जो जमादा 5 है उसमादा 5 बराबर तो दूसरे पास से ला जाना है ते ओ कटाओ दा 5 हो जाएगा 2x इस तरह जाएगा जमादा 5 ओधर जाके कटाओ दा 5 बन गया ते x किस दे बराबर आ जाएगा जेखो जी कटाओ दा 5 बटा 2 ते ए स्टोन अपने को आ गई है जी इस बहुपदी सिफर आ गई है X बराबर कटाओ 5 बटा 2 इस तरह है जी रिखामा XY अर्थे MN बिंदू O ते कर दिया है जी मैं के तनो स्क्रीन दे विच नजर आ रहा है फिंगर दे विच एक रेखा अपने को XY है जी जो सिद्धी रिखा देखो AXY अपने को है जी ते दूसी रिखा है अपने को MN दोनों ही देखो बिंदू O दे उपर आपस विच काट रही है हन ते जे कर कौन POY 90 है कौन POY देखो किते है ए वड़ा जो कौन है ए वड़ा कौन आपनों 90 डिगरी दा देता होया है ए वड़ा कौन ते A एते B दा आपनों अनुपात देता होया है A अनुपात B किस दे ब्राबर है 2 अनुपात 3 दे ब्राबर है ते आपने को पता करना है C पता करना है C कौन आपना पता करना है ते शुन देखों आपानों अनुपात देता है A एते B दा ते आपान अनुपात नुप खत्म कर देना है ते A किसदे ब्रबर आएगा अपने को अनुपात हटा के दूआ दे नाल आपान X लगा देने हां 2X ते B अपने को शुन आ गया है जी ते next इसमीन A अपने को A 2X आ जा यह अपने को D बन गई है जी दी दे कोना दा जोड किसदे ब्रबर हंदा है 180 एक सिद्धी रेखा दे उपर जिनने भी कोन है उना सारे कोन आदा जोड के दा हंदा A अपने को किनना है जी 2X देखो A 2X है B दी जगा आपना लेख जाना है 3X जमा 90 डिगरी बराबर 180 डिगरी 2X ते 3X बन गए है 5X 90 नुँ अपना दूसरी तरफ शिफ्ट का देना है 180 दे विच्छों आपना 90 नुँ कटा देना है ते देखो कटा आगे की आजाएगा जो 5X है 180 विच्छों 90 कटा वागे 90 आजाएगा ते X अपने को आजाएगा 90 बटा 5 कटिंग करके अपने को X किनना आगया है जी 18 अपने को 18 आगया है ते A किस देख कल्ट होएगा A अपने को 2X है इट मीन 2 गुना 18 आजाएगा 18 गुना 2 किनना आएगा जी 6 डिगरी जो A कौन है उपने को 6 डिगरी आगया है इसे तरह जो B कौन है B अपने को है जी 10X इट मीन 3 गुना 18 ते 18 ती किनना हुदा जी चरंजा इट मीन B कौन अपने कोई चरेंजर डिगरी आ गया है सुन एना तुसी नोट कर लो फिर आपना अग्गे सॉल कर दे हैं सुन देखो ए यह ते बीद आपना value find out कर ली है बट question देवेच है कि आपना सीधा मूल पता करना है ते हून ते आना देखो इस डिगराम देवेच जो MN है ओएक सिधी लाइन है देखो MN अपने को सिधी लाइन है ते M N जो सिधी लाइन है उस देव अपर दो कॉन आपना नजरा रहे हैं खबे पास एक B कॉन है एक C कॉन है ते B ये ते C कॉन भी आपना जोडांगे ते देखो पूरी अपने को D बन रही है रेखी जोड़ा ते रेखी जोड़ा विच आपने को कोन आदा जोड किस दे बराबर होंदा 180 degree इट मीन B कोन जमा C कोन ए भी दोनों मिला के किस दे बराबरा जोना कि आपने को 180 degree इस दा reason आपने की लिख देना है रेखी जोड़ा अपने को देखो आपने को देखो आपने को फाइन रोड कीता है पहले है चरंजा degree है जमा C बराबर 180 degree ते होन C किस दे बराबर पता करना है 180 दे बिच आपने चरंजा नो माइनस कर देना है ते 180 दे बिच चरंजा माइनस करांगे ते होन आपने को गिना जाएगा एक सो छबबी डिगरी इट मीन जो C कौन है वो आपने को किस दे बराबर आगया है जी एक सो छबबी डिगरी दे बराबर आगया है सो अला कोशन इस तरह है कनकड़े आटे दियां 11 थैलियां जिना दे उत्ते 5 किलो अंकित है 11 थैलियां हने हर एक थैली दे उपर की लिख्या है 5-5 किलो असल वेच आटे दा हेठा दित्ते अनुसार पार किलो ग्राम वेच असल वेच किना पार है वो अध्यापन दिता होया है कि ना कोई थैली है जिस दे विच पांज किलो तो थोड़ा या जादा है तो कोई थैली है जिस दे विच पांज किलो तो थोड़ा जाँ काट है तो कोई थैली एद्धन दी भी है जिस दे विच अग्जैक्टली पांज किलो है और हर एक ठैली दे उपर की लिखया है। आपने की पता करना है किस चीज दी आपना पता करना है। अचानक चुणी गई एक ठैली वेच़ पांज किलो तो अधिक आटा हुन्दी की संबावना है। आठा होन दी की संभावना है आपां चेक करनी है जी ते इस पूरते आना देखो सब तो पहला अपने को किनिया थैलियां देती हो यहां 11 थैलियां ते इस दा आपां फॉर्मॉला लिख लेना है इस दा हाल किस तरह करना है हाल करना दी सब तो पहला आपां फॉर्मॉला लिख नीचे अपने को ग्यारा हा जाएगा पर अपर्य आपां क्यल्हूल प्रणां है चुमerson Glà आपने को ग्यारा ऐहां ज़ी सब्सक्राने करने पहला है यह वारी थैलिविक्ण इदे विच वी 5 kg तो वाद आठा है. इस दे विच वी 5 kg तो वाद आठा है टे इन्हानू गेंडलों के निया हां जी 1 2 3 4 5 6 ये 7 इट मीन कटना थे अनकूल पर नाम कें नहें आ गये हां आपने को साथ आ गया न ति आपने को 5 किलो तो वाद暉ठा होन दी की संभावना जेकर अचानक एक थैली चुनिए तह ओ थैली 5 किलो तो वाद暉ठेवाड़ी आएगी संभावना की है जी 7 बाठा 11 है जी अगला कुश्य इस तरह है जी चितर वेच जेकर AC ब्राबर BD है ता सिद करो के AB ब्राबर CD है उन त्याना देखो आपने परला देता होया है कि जो AC है ओ किस दे ब्राबर देता होया है BD दे ब्राबर देता होया है त्याना देखो स्टोन a c अपने को की है जी इत्थों लहके इत्थे तक अपने को a c है पर a c दे वेच अपने को देखो दो पार्ट आ रहे हां न a b टे b c ते आपने को a c नो अपने को लेख सकते हैं फिर a b जमा BC, त्याना देखो जो AC है उस दे विच दो पार्ट आ रहे हैं, पहला AB पार्ट आ रहे है, फिर अपने को BC पार्ट आ रहे हैं, एसे तरह खो हो अपने हो इदर देख देए, BD, BD इत्थों लहके इत्थे तक है जी, पर इस दे विच भी दो पार्ट आ रहे हैं देखो BD दे विच दो पार्ट आ रहे हैं पहला BC आ रहे है फिर CD आ रहे है तो आपने को देखो आपने को सिद की करना है A B जमा CD पता करना है या रहे है अला रहे हैं एक्स्टा की है दोना देखो आपने को BDBC दो आ दे विच की आगया है वदू की करना है एले दोने पासीं दोने पासे तो B C कटाओण दोने पासे तो C करदाना है कटाओदना है देखोए ते होगीा जायगा A B जमा B C कटाओ B C जायगा B C जमा C D कटाओ B C तो हून देखूँ सों B C ना B C जायगा S, B, C, N, B, C, इदर कट्टे आ गया एदर स्टून अपने को बाच गया AB ते बराबर दे दूसरे पास से अपने को बाच गया CD जो कि आपना सिद्ध करना सी वह अपना सिद्ध हो गया कि AB किस दे बराबर आ गया है CD दे बराबर आ गया है स्टून अगला कोशन इस तरह है जित्ते चितर वेच जेकर OA बराबर OB अथे OD बराबर OC है ता सिद्ध करो 3 पूज AOD सरबंग सम है 3 पूज BOC ते A डाग्राम देवेच चितर देवेच तानो दो ट्रेंगल नजर आ रही है A से तरह जो उपर वाली ट्रेंगल है ओ अपने को है BOC इत्थे सिंगल लाइन है हूனे DC सिंगल लाइन जो है OA उपर OB ये दोने आपस विच एकोल है सिंगल लाइन शिंगल लाइन वाली देखोल है जो ये दे डबल लाइन पॉई होई है OC ये धे OD वो अपने को पुजा आँ वापस विच की हान equal हान जी, ब्राबर हान ते आपां दोने ही ट्रेंगल्स नू की सिद करना है सरबंग सामा आपां सिद करना है ते आओ देख दिया कि इसमों आपां किस तरबंग साब सिद करना है पहलना इत्ति है आपां खाल लिख लेना है दोने ही जो त्रीपुज है वो अपां ले लेनी है त्रीपुज AOD अते त्रीपुज BOC विच अपनु पता है कि त्रीपुज आणु जया किसे शिरबंग साम सिद करना है ते उना वेच तिन चीज़ां आपां बराबर करनीया हुदी, यहां ना, हुँद दो चीज़ां ते आपानों पहले दितनी होई यहां, देखो उपर, यह अपान लिख लेणा है, जो O, A है, O, A, O, O, B दे बराबर है, इस तरह ब्रैकेट दे वेच लेच लेणा आपां दितत है जी ते तीसरा केड़िया अपने को element होएगा जो के तीसरा पार्ट इना दुनों कोण हान इत"- एथають होना पार्ट इसरा जो पार्ट आव की लिखना है कौण एक किस दे बराबर है कौण दो दे बराबर है लिख देना है जी एथे शिखर संमुख कौण अपना देखो तेन चीज़ां अपने को तेने दोने ट्रैंकल्स दे विच बराबर हो गई है हान ए पुजा पुजा ते विचका आरवड़ा कौन है ते एट मीन ए दोनों ही जो ट्रैंकल्स हान ओकी हो गई है आपस विच सरबंग सम हो गई है हान त्री पूज ए ओ डी किस दे सरबंग सम हो गई है जी त्री पूज बी ओ सी दे ते किस नियम दे अकॉड़ेंगे आप सरबंग सम हो यहान जी ए आ जाएगा ऐसे ऐसे पुजा कौन पुजा नियम अनुसार सुना अला कोशन इस तरह है जी एक पासा एक बारी सुटिया गया पासे दे उत्ते एक अपाज संख्या आउन दी संभावना पता करो ते एस तोन आपने को तानुपासा नजर आ रहा है जिसनों आपने इंगली फेच एक डाइस कहा देने हान जी ते आपने पता है कि जो पासा है उस दे विच आपने को कुल प्रणाम किन्ने हुन दी हान एक तो लेके छे तक जो कुल प्रणाम हान एक ते आप पर लेक लेने हान जी ते कुल प्रणाम अपने को किन्ने हुन दी हान जी अनकूल परनाम बटा कटना दे कुल परनाम कुल परनाम अपने को 6 हन हून आपा दिखने हैं कटना दे अनकूल परनाम ते कटना है कि आपने को एक अपार संख्या होनी चाहिए दी है तो हून दे को एक तो लेके 6 तक किन्ने अपार संख्या महा हन वो अपने को अनकूल परना महान वह अपने को किन्ने आगे हैं जी तेन ते शे दी हूं सुन कटिंग हो रही है तेन दे पाड़े वेच तेन लेकम तेन ते तेन दुनी छे इतमीन अपने को जो अपार संख्या दे आउन दे की संभावना है जी आगई एक बटा दो आगई है जी इसमों गएला कुछन इस्तर है जी चित्तर वेच एकस अते वाइदा मुलबता करो ये तानू डियाग्राम नजर आ रही है ते आपाँ एकस अते वाइदा मुलबता करना है एकस अते ये देखो अपने को वाइदा कर दें हाँ इते दिखो Y आते X-O-T इस तरह दो लाइन आप रिप्स क्रॉस हो रही है हान ते बिल्कुल आमने समने बने होई हान जिते क्रॉस बन दा है इस तरह ते ए जो उपर नीचे कौन बन दे हान इननों किया जानता है सिखर सानमुख कौन ते एस तरह हुन जो X X आपको। किस तरह ऊंडर करना है X इसनु अकांतर कौन देना भी पता कर सकते हैं ते इसनु आपका एक रेखी जुड़े जना भी पता कर सकते हैं देखो एक लाइन बन रही है तो जा आते X दोनों मिलके इस तरह D बन रहा है तो डी बाड़ा जो कौन हों देहान वो रेखी जोड़ा पना हो देहान तो इट में जो एक्स जमा पजा ये दोनों मिलके आपस विच किस देख कर दो आ जाएगा 180 डिगरी रीजन आ जाएगा इते तुसी लख देना है जी रेखी जोड़ा अपने को आ जाएगा जी एक्स जमा एक देना पाग देन ते बाकी लबना है आपन तो इस विच टून आपा लगा जनी है जी बाकी थीओरम बाकी थीओरम देख़ो अपन किस देखा लगा नहीं है पहला जिस देना अपन आपन आपक करना है उसनुँ आपा बराबर 0 रख लएना है ते एत्व आपा एक्स दा मूल कर लएना है इस एक नों आपने दूसरे पसे शिफ्ट कर दाँगे ते एक कटाओ दा आ जाएगा ये X आपने को किस दे बढ़ा गया है कटाओ एक दे तो हून आपना लगा देनी है जी बाकी थियूरम हून आपना नीचे लिखना है जी बाकी थियूरम रही जी बाकी थियूरम रही आपना की पता करना है जी देखो बाकी किस दे कल्टू आ जाएगा एस बहुपद्धे वेच जित्थे अपने को X है सज्जे पासे जड़ा अपने को बहुपद्ध लिख्या है वड़ा जिसनों मैं अंड्रलाइन कर लें है जित्थे थे X है उत्थे अपने की पारदना है कटाओ एक पारदना है X दी जगा ते देखो पहला X दी का 3 है इत्थे मैं ब्रैकेट पाती इस जगा मैं X दी वेलू लिखनी है X दी का 3 जमा 3 पहला मैं इस दा structure त्यार कर रहे हैं जिते थे X है मैं उत्य उत्य ब्रैकेट पाती है ते ब्रैकेट दे अंदर होन फिर आपा X दा मोल लिखना है त्यार ना देखो ए सारा structure मैं इस दो त्यार कीता है जी ते होन जिते थे अपने X है, X दी जगा ते अपना की पाती है, जिते खाली था है मैं रखी होई है, ब्रैकेट पाई होई है उत्य अपने को एक पाती है उन कटाओ दा एक दी कात 3 है, कटाओ एक नो 3 बार गुना करांगे, ते कटाओ 1 का जाएगा इसे तरह 3 एक नो 2 बार गुना करांगे ते अपने को 1 का जाएगा कटाओ 3, एक नो 3 दे नल गुना करांगे कटाओ 3, ते जमादा एक, होन देखो एथे कटाओ एक, जमादा ते ते जमादा एक, ते होन नजर आ रहा है कि ये सारी आपस वीच कैंसल हो रहे हैं, हाँ जमादा 3, कटाओ दा 3, कैंसल हो गया, कटाओ एक, जमादा 1, कैंसल हो गया ते अपने को कोश भी नहीं बचया, इटमीन बाकी किया जाएगा, अपने को जीरो आ जाएगा, जी इस तरह है, जी चितर वेच जेकर, A, B समानतर है, C, D जो कोण, A, P, क्यो है वो पजादे बराबर है, ते कोण P, R, D, X, O, S, T, A, E, डिग्री दे बराबर है, तो आपाँ, X ते Y पता करना है, जो कितानों फिगर दे विच नजर आ रहे है, ये जगा X है, तो इस जगा अपने को Y है, ये दोने समानतर है, पूरा Z अपने को बन रहे है, ते बराबर होन दे है, तो इट मीन जो X है, ओ किस दे बराबर आ जाएगा, पजा दे बराबर आएगा, रीजन आएगा, एकांतर अंदर ले कोण, इते देखो, X किस दे बराबर आ जाएगा जी, इस फिगर तो नजर आ रहे है, Z बन रहे है, Z दे जो अंदर बाड़े कोण ने ते कोण होन दे हन, वो बराबर होन दे हन, X किस देखकर दो आ जाएगा, पजा डिगरी दे, ते रीजन किया जाएगा जी, होना देखो फिर मैं डाइगराम ताम दखा रहे हैं हाँ डाइगराम दे वीच एक ट्रेंगल है यह ट्रेंगल है फिर ऑपने को त्रीपुझ है ते यह जो एकसो स्ताई है यह देखो त्री पुच दा बाहरी कौन है यह जो एकसो स्ताई की है इस त्री पुच दा बाहरी कौन है ते जो बाहरी कौन होंदा है ओ त्री पुच दे अंदर ले जो जो बाहरी कौन है जो अंदर ले दो सनमुख कोना दे ब्राबर होंदा है जी आपने को एकसो स्ταई मिलेगा जमावाई है द wissen than जोड़के ऑक्सो जमावाई किस दे ब्राबर आहाएगा एकसो स्ताई दे ब्राबर आहाएगा इस दा रीजन अपने की लिखना है रीजन लिखना है बाहरी कौन किस दे ब्राबर हुणदा है अंदर ले दो वो अंदर ले दो जो सान मुख को उना दे जोड़ा दे बरबर हुनदा है, ते एक्स ता पानू देता हुए, देख़वा, अपान एक्स फाइंड आउड कीता है, एक्स दी वैल्यू पजा है, एक्स दी जगा पजा फिल कर देना है, य एसे तरह आजाएगा, ते एक्स फाइंड आजाएगा, एक्स देख़वा जाएगा, एस पजार नू एदर आखे अपान कटा देना है, ते कटा आगे देखो किना आएगा, अपने को 77, इट मेंट जो य है, वो 77 डिगरी आ गया, ते जो एक्स अपने को 50 डिगरी आ चुका है, पर पुष्ण इस्तर हैं जी, ते न ते 4 दे विच्श कार, कोई 4 परमे संख्यामा पता करो, ते इसलोना आपानु चार प्रमेश संख्यामा क्या गया है जनिया प्रमेश संख्यामा आपानु कहीं है जन्दियाहान उस देविच आपान एक जोड देना होंदा है चार जमा एक किनना आगया है पांच ते हुन की करना है देखो तेन ते चार दे विचकार पता करनी है तेन नूवी आपां उपर नीचे ये जो 5 है इस देनाल 5 देनाल उपर नीचे गुणा कर देना है ते चार नूवी चार नूवी आपां उपर नीचे की करना है 5 देनाल गुणा कर देना है ते देखो तेन नूव पाइंदे नालग प्रगुणा करांगे 15 बटा पांज ते 4 नू करांगे ते एक नाग है जी बी बटा पांज उन 15 बटा पांज अते बी बटा पांज दे विचकार आपां चार प्रमे संख्या मा लिखनिया हान ते देखो कि नी आ जाएगी 15 तो अगला नंबर आ जाएगा 16 बटा पांज उस तो अगला नंबर 17 बटा पांज उस तो अगला नंबर 18 बटा पांज ते अगला नंबर 19 बटा पांज ये 4 प्रमे संख्या मा लिखनिया हान अपने को 3 अते 4 दे विचकार जी इस तरह है जी उस त्री पुज दा खेतर फल पता करो जिस दियां दो पुज आमा अठारा सेंटीमीटर अथे दा सेंटीमीटर हान ते उस दा पर मा आप आपने को देता होया है बताली सेंटीमीटर अब एक चोटी डियाग्रम बना लेने हान जी तुरी पुज ट्रैंगल इस दियां दो पुज आमा अपनु देतीं हो याँ हान एक देती हो ratा सेंटीमीटर अपनु देती होुए है जी तास सेंटीमीटर ते तीसरी पुज आपनु इस दी नहीं पता है जी ते मान लेने हम जो A है वो किस देख कर दो है जी 18 cm जड़ी B वाली पुजा है वो आगे 10 cm ते आपानों इस दा परमाप देता होया है C आपानों जो पुजा है वो नहीं पता है ते आपने को पता है परमाप पर्माप दिद्धा होया है आपानु जी बताड़ी सेंटीमीटर त्रे पर्माप हुंदा कि या तिन्या पुजामा दा जोड़ इतमीन A जमा B जमा C एतिन्या पुजामा नो जोड़ के अपने को बताड़ी आएगा A या ते B दा पानु मूल पता है A अठारा है बर बताड़ी ते एत्वा अपां सी जो तीसरी पूझा है वो काड़ लांगे बताड़ियां विच्छों अठाई नों कटा के ते देखो सी यह अपने को किन ना गया है जी 14 सेंटीमीटर ते होन सून आपां किस दा पता करना है पर माप के हुझए जो पर माप बचा दो पर माप अपने पता है बताड़ी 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 बचा दो गरके अध्य अर्ध पर माप अपने को किन ना गया है जी 22 ते हुन सुना अपर पता कर लेना पहला है S कटाओ A या अपां ही रोसु तबे यूज करना है S कटाओ B ते S कटाओ C या अपर पहले ही पता कर लेने हैं जी देखो S अपने को 1 है कटाओ 18 1 है विच्छों 18 कटाओ वांगे 3 फिर S कटाओ B, 21 कटाओ 10 या जाएगा अपने को 11 फिर 21 कटाओ C, C अपने को देखो किना है 14 21 कटाओ 14 तो A अपने को 7 आ गया है होन सुन तुसी एथे तक पहला इसमों नोट कर लो फिर आपां के Hero दे सूतर नाड़ जो 3 पुचदा है खेतरफालों पता कर दे हैं जी इस 3 पुचदा खेतरफाल, खेतरफाल की हुन दा है ए जो 3 पुचदे अंदर वाड़ी जगा है जो मैं Red Color न शेड कर रहे हैं इस नों आपां 3 पुचदा की कहते ने हैं खेतरफाल के दे हैं ते 3 पुचदे खेतरफाल दा होन सूना पां लगाँना है जी Formula Hero सूतर रेकॉर्डिंग ते Hero दे सूतर रेकॉर्डिंग अपने को की हुन दा है Hero दे सूतर अनुसार Hero दे सूतर अनुसार जो 3 पुचदा खेतरफाल है Area of triangle जांक ती पुचदा के तरफाल के इस दे बरबर होन दा है S गुणा S कटाओ A वर्गमूल दे अंदर गुणा S कटाओ B जे गुणा नहीं भी पामागे ता भी अपने को सही होएगा गुणा S कटाओ C एक गुणा पाई है तांके ता नों confusion ना होवे हुन देखो इत्या अपना सारी value फिल कार दे नहीं है S दी value अपने को सेगी 21 S कटाओ A दी अपना value कर डी सी 3 S कटाओ B दी value अपना कर डी सी 11 S कटाओ C दी value अपना कर डी सी 7 S कुण देखो स्टोन देथे A जो 3 अते 7 है जेकर ना गुणा कर ये 1 की बन जाएगा 1 की एक पहला भी है अपने को 1 की पहला ही है 3 अते 7 नों गुणा किता A भी अपने को 1 की आ गया ते A थे बाज़िगा कर लाँ अपने को 11 इक इपने को वर्गमूल दे अंदर दो बार आ गया है ते वर्गमूल दे अंदर जेकर नमबर दो बार ये आ वे तो इसमें आपने को 11 ते A स्टून अपने को आ गया है जी इस तरी पुझ दा खेतर फल ते पिछी आपा लिख देना है सेंटी मीटर दा वर्ग सुनावला कुशन इस तरह है जी चितर वेचे जे रखामा PQ अते RS बिंदू T दे उपर इस तरह कट दिया होन कि जो कौन RPT है वो 95 डिगरी है PRT 40 डिगरी है TSQ कौन 75 डिगरी है ता क्यो SQT आपा पता करना है देखो ए वड़ा कौन आपा पता करना है यह थे अपने को S है SQT आपा पता करना है जिसनों मैं Shade कर रहे हैं ते इसनों आपा सब तो पहला जो कौन देते हैं उन्हादी नंबरिंग कर लेनी है जी पहला देखो मैं पहला इस ट्रेंगल दी गाल करते हैं जी ए वाली जो ट्रेंगल है ट्रेंगल पी आर्टी इस दे विच कौन दी नंबरिंग कर लेने हां पहला इसनों रख लो जी कौन एक एक कौन जाहें इसनों पी आर्टी कौन ही माल लेने हां अपने को पहली त्री पूज है पी आर टी देवेच जो उपर वाड़ी त्री पूज है इसदेवेच आपनों पता है कि त्री पूज देतना कौना दा जोड है वो किसदे ब्राबर हुंदा है जी 180C इसनों नमबर एक लिख लेने हैं आवड़ा कौन जो है टी ते बन रहे है ते देखो P, R, T, 3 पूझ दे वेच अपने को P कौन, जमा R कौन, जमा 1 कौन, ए तिन्ना दा जोड किस दे बराबर आएगा, 180 डिग्री आएगा, डीजन आप लिखना है, 3 पूझ दे तिन्ने कौना दा जोड, एक ते ब्रैकेट बेच लिखना है, 3 पूझ दे तिन्ना कौना जोड कि अपने को 180 डिग्री हुनदा है, P, देखो अपने को 95 डिग्री है, R अपने को 40 डिग्री है, ते कौन, एक आपना पता करना है, जी, पचन में ते 40 नों प्लस करांगे, 135 डिग्री आजाएगा, 180 होन, 135 नो उदर जागे, अपना कटा देना है, 180 दे विच्चों, 180 द अपने को आजाएगा, जी, पंतारी डिग्री, हुन ते आना देखो, जो कौन एक है, इस जो ट्रेंगल, दूसरी तरफ ट्रेंगल बन रही है, यह वाली ट्रेंगल देखो, इस दे विच इस नों आपने को नों दो रिख लेने है, कोन एक कते कोन दो, आपस विच की हन, वर सिखर सानमोख कोन, सिखर सानमोख कोन, सोन एक पहला नोड कार लो, फिर आपना आग्ये सॉल्व कर दे हां, जी, ते होन सोन आपना गाल करनी है, त्री पुज, स क्यो टी, त्री पुज, स क्यो टी, दे वेच देखो, त्या नाड होन, ए नीचे वाली जो त्री पुज है, इ थे तिन कोण 2 कों तिन्ठ कोण जो एस ते कोण है को एस एat बहुने ही मिलके अपने को एक जोओ सिस्ट रइनन हो रजिन हियायगा। त्री पुछ दे तिनना कोणादा जोड होना दो कोण अपने को 55 डिगरी है, 3 कौन आपाँ पता करना है, ते जो 5 कौन है, फिल्वादा जो S ते कौन बन रहा है, वो अपने को किनना बन रहा है, जी 75 डिगरी, होन 55 या ते 75 जोड़ ज़ना है, एक सो वी आ जाएगा जमा तेन कौन बराबर एक सो असी ते ये थो होन तेन कौन किस तरह पता करना है एक सो असी दे विच्छों एक सो वी दिरा के कड़ जाएगा ते जो तेन कौन है ओ किस देखकर दूआ जाएगा 60 degree एक तेन कोण केड़ा कोण है जी ए ही है SQT जो देखो ना SQT ए वड़ा कोण अपने को जो है SQT कोण एक इस देखल डूँ आजाएगा जी 60 degree इकल आजाएगा तो अगला कुछन अपने को इस तरह है जी इस देखला पाठ है तो रेखी जोड़ा आपने कई बर कर चुके हैं रेखी जोड़ा होंदा है जिनादा जोड 180 degree होवे तो यह में जो फरस्ट वाला है उस इना मैच कर जाएगा दूसरा है सिखर सानमुख कोण सिखर सानमुख कोण भी आपां कई ऐ बर कर चुके हैं जिस तरह क्रॉस बनदा है सिखर सानमुख कोण आपसविच की होंदे हैं बराबर होंदे हैं एस देखली मैच कर जाएगा जी रिफलेक्स कोण रिफलेक्स की होंदे हैं 180 360 ते विचकार जो कौन होवे जिस तरह मानलो 270 है 280 कौन है 200 है 180 ते 300 ते विचकार जो भी कौन होएगा उसमें अपना केड़ा कौन कहादे नहान रिफ्लेक्स कौन ए बीना मैच हो जाएगा ते लास विचर चौथा जी सम कौन 3 पूज विचक करन सब्तों लंबी पूजा होंदी है यह अपने को इसदिनल मैच हो जाएगा कि जो सम कौन 3 पूज की होंदी है जिस दे विच एक कोन अपने को 90 ज़कर दिघ्रीद होंदा है भी 3 cm है, B, C, 4, C, D, 4, D, A, 5, यते C, 5, तो इस दी पहला आपा इस तरह रफ एक डागरम बना लएनी है, यह देखो आपा एक रफ जी एदर डागरम बना लएनी है, A, B, C, यते D, A, C, यते D, A, C, बन गई है, देखो इस दे विच A, C भी अपने देता होया है, 5 cm, यह हैं, कला 3 लेख रहे हैं, B, C, 4 है, फिर C, बस देखैए पने को 4 है, 2,com, बस देखो 5 है, जी ये वाड़ी जो नीचे वाड़ी ट्रेंगल है उसनों नंबर वाण लिख लेने हैं उपर वाड़ी जो ट्रेंगल है उसनों नंबर टू पहला आपां ट्रेंगल एकदा सौल्व करांगे खेतरफल करांगे फिर आपां ट्रेंगल दोदा खेतरफल करांगे फिर आपां मपें तुर्य पूज नर्ते साइडं नहीं बता है देखो तया चाहि मटा नहीं सेन्टिमीटर फै कर दो 5 पेरिमीटर वोगी हुंदा है आपने को A जमा B जमा C बटा 2 ते देखो 5 जमा 3 जमा 4 बटा 2 5 3 8 4 12 बटा 2 ए आगे आपने को 6 सेंटीमीटर ना तुछी सेंटीमीटर लेख लेना है जी उन आपा पहले पता कर लेना है S कटाओ A S कटाओ B S कटाओ C पहले हैं आपा पता कर लेना है S कटाओ A मतलब 6 कटाओ 5 6 कटाओ 3 ते 6 कटाओ 4 5 कटाओ 5 6 बिचों 1 एथे 3 ते एथे अपने को 2 होन आपा लगा देना हीरो एस उत्तर एरिया ओफ ट्रेंगल A B C जो पहली ट्रेंगल है उजदा एरिया की होएगा खितर फल की होएगा S, S कटाओ A, S कटाओ B, S कटाओ C, एदेखो अपने ते नो वैल्यू फिल कर देने हैं सारी हैं जी वर्ग मूल थे अंदर A 6 आजाएगा 1, 3, 3, 2, एदेखो एवाली वैल्यू अपने को 2 बारा चुका है ते जे वर्ग मूल थे अंदर 2 नंबर सेम आजनता है, वो सेम नंबर 12 आजनता है, ते होन वर्ग मूल थे अंदर कोशी भी नहीं बचेगा इट मिन पहली जो त्री पूज है उजदा खेतर फल के ना आ गया है, 6 सेंटीमीटर स्केर ते होन आपा पता करना है जो दूसरी ट्रेंगल है, पहला स्टोन एन ना दूसरी नोट कर लो, फिर मैं दूसरी ट्रेंगल था नुकरवाना हां जी करना है जी दूसरी ट्रेंगल था एरिया, इस दे वीच भी देखो अपने को, जो त्री पूज केड़ी है जी अपने को ADC, त्री पूज ADC वेच अपने को जो A है, O 5 है, B वी अपने को 5 है, C अपने को 4 है पहला है, S कर लेना है, A जमा B, जमा C बटा 2, एक न आएगा देखो 5 जमा, 5 जमा, 4 बटा 2, 14 बटा 2, कटिंग करके अपने को 7 आपने को देखो S-A, S-B, S-C आपना पता कर लेना है जी 7 कटाओ 5, 7 कटाओ 5, 7 कटाओ 4 ए देखो किना जाएगा जी 2, 2, 3 आपना एरिया पता करना है दूजी ट्रेंगल दा एरिया किना जाएगा अपने को हीरो दे सूतर दे आपने को आपने को आगया जी एरिया दोसी ट्रेंगल दा अपना किस दा एरिया पता करना सी चतर पुझ दा ते चतर पुझ जो है उस दा जो एरिया है एरिया एरिया लिखदा कि अगर वो पहली ट्रेंगल जमा दूसरी ट्रेंगल दा एरिया इसनों आपना एरिया देना लिख जना है जी उन पहली ट्रेंगल दा एरिया देखो अपने को छे आए सी ते दूसरी ट रैकेट पाक के पार तुसी ही कठाई लग देना है सेंटीमीटर दा वर्क सुनाला कोशन इस तरह है जी दो सिक्यानों इकठे 500 बार उशालन ते सानू प्रापत हुंदा है दो चेत 105 बार एक चेत 275 बार ते कोई चेत नहीं 100 वी बार इना विच्चों हर एक कटना दे कटन दी संबावना पता करनी है होन देखो किन्या कटना माई थे कट यहान जी पहला देखो दो चेत फिर एक चेत फिर कोई चेत नहीं यह तिन कटना माई हन यह तिनने ही कटना माई दी अपन की पता करनी है संबावना पता करनी है ते कटना दे कुल परणाम किन्ने हन वो अपनों उपर नजर आ रहा है सिक्के नों किन्नी वार उशालिया है जहां तुसी इना नों प्लस भी कर सकते हो 105, 275 ते 102 नों अपनों प्लस करांगे प्लस करके अपने को टोटल 500 आएगा इट मिल कटना दे कुल परणाम अपने को पांज जहान ते इसनों हाल किस तरह करना है स्टोनल साब तो पहला तुसी ये फार्मला लिख लेना है कि कैसे भी कटना दे होन दी की संभावना होन दी है कटना दे अनकूल परणाम बटा कटना दे कुल परणाम होन पहला देखो आपा पता करना है चित और दी की संभावना है ते त्यान ना देखो दो बार चित किन्नी बार आया है यह आपा उपर लिख रहना है नीचे कूल प्रणाम अपने को 500 हन ते कटना दे अनकूल प्रणाम दो चेत देखो किन्नी बार आपने को आया है 105 तो यह आजाएगा दो चेत और दी संभाव ना की होगी 105 बटा 500 दूसरा है जी एक चेत होन एक चेत देखो आपने को किन्नी बार आया है जी जो मैं रेड कल लर ना देखो इसनों मार करते हैं जो एक चित है वो 275 बार इट में 255 बार एक चित आ रहा है कुल पर नाम अपने को 500 यहोन गे इस ते तीसरा अपने को है कि कोई चित नहीं आपने को नीचे 500 यह आएगा कटना दे कुल पर नाम कोई चित नहीं बार आ जो आपने को किन्नी बार है 100 V बार इट में इतने अपन को इस question पर दा last question है जी ते question दी statement इस तरह है ABC अते DBC एक को अदार BC उते दो सम दो पुजी त्री पुजाहान सम दो पुजी त्री पुजा मतलब दो नान या दो दो पुजाहान बराबर होण गी है जी सिद्ध करना है कि जो कोण ABD है वो कोण ACD दे बराबर है देखो अपने को एक उपर ट्रेंगल नजर आ रही है ABD ते नीचे वाली ट्रेंगल है DBC दोने ही जो एक की ही दो आदा बेस है BC ते दोनों ही सम दो पुजी त्री पूजाहान ते आपान सिद करना है कॉन ABD, हुन देखो कोन ABD केड़ा उसनों मार्क करदा है, यह देखो जी, कॉन ABD, यह पुरा कॉन है, ते देखो यह आपाना कोन अद्धा उपड़ी ट्रैंगल वेच पर आ है, ते अद्धा थोड़ा या नीचे वरी ट्रैंगल वेच भी है, मतलब द होया है तो इसनों अपना सॉल्व किस तरह करना है इसलिए अपना थोड़ा जाट ट्रिक लगाना है ट्रिक इस तरह लगाना है कि अपना ज्वाइन कर देना है इस तरह तुसी बना देनी है तो उस दे विच ए इस तरह है उसनों ज्वाइन करके तुसी दिखा देना है लिखन यवाई ट्रिंगल अपने को बन गोई है , सज्जे पास ॏ वाली ट्रिंगल बन गोई है ,सज्जे पास तरफ देखो इसा सिंगल लाइन है , इसा सिंगल लाइन है , बत्र एवाई पूझा इसा ब्रबर होईगी , इते डबल लाइन है इत्थे भी डबल लाइन है यह वाली पूझा इस दे ब्राबर होएगी तो होड़ी है दो अपने को नमिया त्री पूझा आ गई है हान अपा उना दे कोडिंग उना दे रही एक कोशनों सिद्ध करांगे देखो जी त्री पूझ एदर लेलांगे अपा इस दा हाल पर लेकिलना है तुसी इस तरह हाल अपां दो त्री पूझा लेनी है हान एक सज्जे पास्य वाड़ी एक ख़ब्व्द पास्य वाड़ी यह विच्वाड़ी लाइन है हूशन तुस्मी कूल जाना है यह जो सेंट्र वाड़ी जान्य है इससनों होग अपा पूल जाना है यह देखो अपने को 3 पूज केड़ी है जी 3 पूज सज्जे पासे बाड़ी खब्बे पासे बाड़ी प्रण लेखे लेने हान ABD अते 3 पूज दूसरे पासे है ACD 3 पूज ACD वेच दोने ही 3 पूज आँ वेच देखो जो AB है वो किस देखकल टू है? AC देखकल? अपनो देखता ही होया के साम 2 पूज इतरी पूज है ते यह ते आँ तुसी लिख सकते हो देखता है क्योंके डियाग्राम दे वेच देख़े आपनो इस शो हो रहा सी यह दुआ वेच साजी है चाहे खब्य पास वाली ट्रेंगल है चाहे सज्जे पास वाली तो AD भराबबर AD अपमान लिख देना है जी AD भराबर AD इसन दि लिख देना है ब्राकट वेच साजी पूजा ते हूं शोन देखो ट्रेंगल दियां तिनने पूज आम आपस वीच बराबर हो गई हाँ ते जेकर इस तरह बराबर हो गई हाँ तो दोनों ही ट्रेंगल जो हाँ ट्रेंगल A, B, D ये सर्बंग सम हो चुकी है किस दे त्री पूज A, C, D दे सरबंग सामतादा केड़ा नियम लग गया है SSS नियम अनुशार पुजा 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 तो ये कर दोनों ही ट्रेंगल आपस विचे सरबंग साम हान तो इना दे जो corresponding parts हों दे हान वो CPCT देना आप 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 ब्राबर कर देने हान तेज़दा मतलब है जो कौन ABD है वो किस दे ब्राबर हो जाएगा कौन ACD दे ब्राबर हो जाएगा इत्या पा लिख देना है जी by CPCT corresponding parts of concurrent ट्रेंगल इसनों पंजाबी विच किया जानदा है सरबंग सामत्री पुजान दे संगत पागी हुन दे हान ब्राबर हुन दे हान CPCT